हेलो फ्रेंड्स, मैं मोची और मेरे चैनल जस्ट कुकिंग Vlogs में आप सभी का दिल से स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी Gobi Manchurian. ये बहुत ही टेस्टी होता है और बनाने तो बहुत आसान है और खट्टा मीठा चटपटा होता है बहुत, एकदम बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल Gobi Manchurian मैंने बनाया है। देखिए इसका टेक्सचर, आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और एक ज़रूरी बात है, जो दोस्त मेरे चैनल में न्यू है प्लीज़ सपोर्ट करना, सब्सक्राइब करना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि कैसे बनाया। ये देखिए मैंने इधर ले लिया है गोभी कॉलीफ्लावर, इसको छोटा-छोटा पीसेस में काट लिया है। जैसे मैंने काटा है ऐसे ही काट लेना। और इधर पानी मैंने गरम कर रही हूँ, थोड़ा सा नमक डाल के, क्योंकि गोभी को हल्का सा बॉईल करना है, फुल बॉईल नहीं करना है, जस्ट ब्लांच it, blanch करना है। पानी में बॉयल आ जाए तो गोभी को निकाल लेना और पानी झड़ा लेना। मेरा ये जगह छोटा पड़ गया है। ये देखिए इसका कलर चेंज होने वाला है और पानी में बॉयल भी आ गया है, तो मैं गोभी को निकाल लूँगी और पानी भी पूरा झड़ा लूँगी। ये देखिए इसका कलर चेंज हो गया और हल्का सा बॉयल भी आ गया है। इसको अभी बंद करके इसको छानूंगी। ये देखिए मैंने गोभी को निकाल लिया है। अभी इस ये एक मिक्सिंग बोल में डालूंगी। आ, इसमें थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा रेड मिर्च मिर्च पाउडर, मतलब थोड़ा सा मिर्चा पाउडर और थोड़ा सा जिंजर गार्लिक पेस्ट डालना और थोड़ा सा बेसन भी डालना है और इसको हल्का सा मिलाएंगे। मैंने इधर पहले एक टेबलस्पून बेसन डाला है। इसे हाथों से मत मिलाना क्योंकि टूट जाने का पॉसिबिलिटी होता है। तो ऊपर से भी मैंने एक टेबलस्पून बेसन डाल दिया। आपको जितना चाहिए दे देना और एक टेबलस्पून अगर लगे तो दे देना। इधर मैंने कढ़ाई में सरसों का तेल गरम कर लिया है, क्योंकि सरसों तेल में इसका आ, आ, बहुत अच्छा टेस्ट होता है। आप चाहे तो सफ़ेद तेल में भी कर सकता है, मतलब रिफाइंड ऑयल में। अभी इसको आ, फ्राई करना है एकदम दोनों तरफ से। जब लाल हो जाएगा, क्रिस्पी हो जाएगा, तभी इसको उतरना है। ये देखिए कैसे लाल लाल हो गया ना, एकदम क्रिस्पी जैसा बन गया है। अभी मैं इसको निकाल लूँगी और बाकी जितना है कॉलीफ्लावर मैरिनेटेड उसको फ्राई करूँगी।
सारे कॉलीफ्लावर मैंने फ्राई कर लिया है। अभी इसको थोड़ा सा तड़का लेंगे। ये देखिए इधर मैंने ले लिया है दो कटा हुआ प्याज, एक कैप्सिकम, आ, इसको हल्का सा मिलाना है। अभी इसमें पाँच छः लहसुन का कली और आ, हरा मिर्च डाल दिया। अब जितना झाल पसंद करेंगे तो उतना ही देना, तीखा जितना पसंद करेंगे। अभी इसमें थोड़ा सा नमक और सोया सॉस डालना है एक टेबलस्पून जैसा, और मिक्स करना। इसमें बहुत अच्छा एक स्मेल आ रहा है। अभी इसमें मैं चार पाँच टेबलस्पून टमाटो सॉस डालूँगी। इस, इससे ग्रेवी बनेगा, क्योंकि पानी मत डालिएगा, पानी से इसका टेक्सचर ख़राब हो जाता है। ये देखिए ये मैंने मिक्स कर लिया है और थोड़ा सा आ, ये कॉर्नफ्लावर से जो स्लारी है ये स्लारी डाल लेंगे। हाफ टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर और थोड़ा सा पानी लेके इसका एक स्लारी बनाएंगे, बना के डाल देना। ये देखिए ठीक हो गया है ना। और नमक भी चेक कर लेना और भुना हुआ जो गोभी है उसको डाल देना और मिक्स कर लेना।
तो बन गया है हमारा खट्टा मीठा चटपटा Gobi Manchurian और आ, कितना आसानी से बन गया है ना दोस्तों। अभी मैं इसको सर्व करूंगी। तो दोस्तों आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि मेरा आज का ये रेसिपी कैसा लगा। और जो दोस्त न्यू है प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना और वो जो बेल बटन है ना वो भी दबा देना। तो बहुत ही जल्दी मिलूंगी दूसरे कोई वीडियो पे, तब तक के लिए बाय।